हेलो दोस्तों गुट इवनीग कैसे हैं आप आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे वेलिकम बैक टू माइचेनल प्रेंट्स आज मैं हूँ अपनी कीचन में और इबनी टाइम है और फ्रेंट्स मैं बनाने वाले हूँ आज बुजराती खीचरी और खीचरी का नाम सुनते ह कि बहुत कम लोग खुश होते हैं क्योंकि कीचरी सब को पसंद नहीं आती है लेकिन है मैंने यहां गुजरात में किच्टी खाई तो मुझे बहुत पसंद आई फ्रेंट्स अपने इधर भी बहुत अच्छी किच्टी बनती है यहां की जो खीच्टी है और यहां का तो फ्रेंट्स यहां पर मैंने लेली है तुवर दाल अरहर दाल जिसको कहते हैं हम लोग यहां पर उसको तुवर दाल कहते हैं और यह थोड़ी बारीक होती है जो अरहर दाल होती है उससे और इसमें मैंने एक बड़ा आलू काट के डाल दिया है और अब मैं इसको भीगान कि अभी और कि साथृ अच्छी में कट करों वी यहां पर एंधर है हिसी निया है भी यहांपती जो हाड होती है वह वाली उतों और यहां पर यह अभी रूप दिया गया है यह कुछ न कुछ मांगता रहता है बीच बीच में तो इसको भी कुछ चीह होता है तो मैंने उसको मांग रहा था मैंने दे intéressant के जान का उड़िये और अभी मैं सारे सबूर्जिया दें है और मैं सारी कट कर लेती हमें कि करके सब्जों में है प्यास टमार्टर, बीन्स, बेंगन और कर्रेक में डाल विन फ्रिंच कर्षाण सकते थाई प्यास गले, प्यास टुक्ति दिए खे टज़ इस दो कर्षाण से याईन, बीन्स, बीन्स, तामार्टर, बीन्स, बीन्स, टुक्ति अर्चाण कर्षाण कर्षाण और यहां पर मैंने सारी सब्जियां कट कर ली है और मैंने ऑईल डाल दिया है कूकर में और अब मैं यह डाल दी हूं सर्सों यहां पर यहां पर सर्सों डाला जाती है और यह घाले है यहां बव्याइबं नियां के विस्तय आपड सब्छाइब्सर्ट उपडित नizing यहां अपंटि जाती है लगँआ शाल यहां और वह एक इसाल आट कि अलग मीं वह बतलग मचरों अब जो फ्रेंड्स नॉर्मल मसाले आते हैं जो सारे में इसमें अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डाल मेरी और इसमें एक स्पेशल मसाला मैंने डाला है गुजराती मसाला थोड़ा ही डाला है ज्यादा नहीं और अब मैं इसको अच्छे से भून के सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुछे हैं तो अब मैं इसमें चावल डाल और आलू जो मैंने इसमें काटा था फ्रेंड्स तो वह मैं सारे डाल दूंगी तो फ्रेंड्स सारे मसाले मैं इसमें अच्छे से मिक्स कर लूंगी चावल जो मैंने डाले हैं और तब तक भूनती रहूंगी जब तक अच्छे से सारा मसाला मिक्स न हो जाई चावल में और थोड़ा भून लूंगी इसको दो मिनिट तक जब भून जाए तो थोड़ा प पानी डाल चुकी हूं और मैं टेस्ट करूंगी क्योंकि इसमें नमक थोड़ा तेज ही डालना पड़ता है क्योंकि चावल में नमक कम रह जाता है और जो उसका जो रहस होता है फ्रेंड्स इसमें हमें नमक तेज लगता है लेकिन थोड़ा तेज इसमें डालना पड़ता है कि जब हम खिच्डी खाएं तो हमें लगे ना कि चावल में नमक कम रह गया है तो इसलिए हमें थोड़ा नमक ज्यादा ही डालना पड़ता है तो इसमें लगा लेंगे फ्रेंड सब कुकर में ढखन और थोड़ा सब गैस भी सीम कर लेंगे हलकिसी और फ्रेंड सब मैं जो थो फ्रेंड्स प्लानिंग से थोड़ा काम करो तो काम जल्दी हो जाते हैं जैसे मेरी खिच्री बन रही है तो तब तक मैंने ये सारे बरतन यहां पर धूल दिये हैं जो शाम की थोड़ी बरतन थे फ्रेंड्स वो मैं धूल रही हूं अभी किस सके एक भी थो भो मैं प्लानिंग से जएल के लिएवे जाँ दो ये ठाइब के रही हैं अजल सकते हैं जाँ किस सक्राह़ी साहँ कित आब वहाँा हैं उह भी गजर सत्व एकलन ऊमानेinding प wonders math खर प occupशए콩 कि भीण्स वचल से लिएवेश बार चारा हैं तो फ्रेंट्स बच्चों के चल गए हैं एक जान में इस प्रेशन अंसर पूस लेती हूं जब तक तब तक मेरी खिचडी भी बन जाएगी फ्रेंट्स खिचडी को लगबग मैं तीन विशल हूंगी और तेन विशल पाक जाएगी फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स फिच्डी तो मैंने बना ली है आज का व्लोग आपको कैसा लगा प्रेंट्स कमेंट बोक्स में बताएं एंड लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मिन्दे हैं नेट्स ब्लॉग में तब तक के लिए बाई एंड टेक कियर प्रेंट्स